Unacademy. Let's crack it.
तो अब हम भारतीय संविधान की प्रस्तावना की बात करते हैं और प्रस्तावना में सबसे पहले उसकी विषय वस्तु देख लेते हैं। 1976 में हमने इसमें कुछ नए शब्द जोड़े हैं, उन शब्दों को भी समझेंगे। साथ ही भारत की संविधान की प्रस्तावना में जितने भी शब्द हैं उन शब्दों के अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे कि भारत एक कैसा राष्ट्र खुद के लिए बनाना चाहता था, हमारे संविधान निर्माताओं ने कैसा राष्ट्र हमें सौंपा है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं हम भारत के लोग, we the people of India. Bharat को एक संप्रभु, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए इसके समस्त नागरिकों को, एक एक शब्द को ध्यान से पढ़िएगा, जो लोग कहते हैं कि वकीलों वाली भाषा है, तो वकीलों की भाषा समझने का वक्त आ गया है। सामाजिक आर्थिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति और धर्म विश्वास व उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्रदान प्राप्त करने के लिए व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता तथा अखंडता सुनिश्चित करने वाला बंधुत्व बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर इस दिन को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं भारत के संविधान को। यह संविधान हुआ। अब इसके तत्व क्या हैं, इसके हर शब्द क्या है और ये शब्द यहाँ क्यों रखे गए हैं, उनका अभिप्राय क्या है, ये बस हमें समझ लेना है। हम प्रस्तावना को अच्छे से समझ जाएंगे। तो तत्व क्या है, पहला तो देखिए संविधान के अधिकार का स्रोत आता है सबसे पहले, हम भारत के लोग। अथॉरिटी कौन दे रहा है भारत के संविधान को बनाने की? जो संविधान सभा हमने गठित की, चुनाव के जरिए गठित की, भले ही नामांकन के जरिए भी गठित की, लेकिन उसकी शक्ति कहां से आ रही है? भारत के लोगों से। तो जो संविधान के अधिकार का स्रोत है वो भारत की जनता है, we the people of India, हम भारत के लोग हैं, ये बात याद रखिए। दूसरा, भारत की प्रकृति कैसी होगी, कैसा संविधान बनाएंगे, किस आधार पर संविधान चलेगा। आप जानते हैं कि दुनिया के मुख्तलिफ राष्ट्रों में अलग-अलग प्रकार की व्यवस्थाएं हैं। जैसे एक व्यवस्था होती है राजतंत्र, जहां पर राजा शासन करता है, राजा का बेटा ही राजा बनता है या उसके परिवार का कोई व्यक्ति राजा बनता है, यह राजतंत्र हो गया। दूसरा औसत तंत्र हो गया, मीडियोक्रेसी जिसको कहा जाता है। तीसरा तानाशाही हो गया, जिसमें एक व्यक्ति शासन को कैप्चर कर लेता है और फिर उस पर चलता है। फिर वृद्ध तंत्र हो गया, धन तंत्र हो गया। बहुत सारे तंत्र होते हैं, सरकार की व्यवस्था के अलग-अलग तंत्र होते हैं कि कोई शासन कैसे चलेगा। तो भारत ने निर्धारित करने के लिए अपनी प्रस्तावना में उन शब्दों को रखा कि भारत के शासकों की प्रवृत्ति क्या होगी। पहला होगा भारत की संप्रभुता होगी, संप्रभु होगा, किसी का दबाव नहीं लेगा, समाजवादी होगा, समाजवादी और संप्रभु को आगे चल करके समझेंगे, इन एक एक शब्दों का बाइफर्केशन करेंगे। फिर धर्मनिरपेक्ष होगा, लोकतांत्रिक और गणतांत्रिक राज व्यवस्था पर चलने वाला देश होगा।
समझ रहे हैं? ऐसा देश जो इन सारी खूबियों के साथ होगा, लोगों का, लोगों की सत्ता होगी, सबको आजादी होगी, सबको न्याय मिलेगा, सब बराबर होंगे, सब भाईचारे से रहेंगे। ये प्रकृति है भारतीय संविधान की। फिर उद्देश्य क्या है संविधान का? उद्देश्य है सबको न्याय दिलाना, सबकी आजादी, सबकी बराबरी और सबका भाईचारा। ये भारतीय संविधान का उद्देश्य है। पावर आ कहां से रही है, किस प्रकार का राज होगा और लोगों के लिए क्या है। और संविधान की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, उसी दिन अंगीकृत आत्मसमर्पित हमने किया था ना, आत्मार्पित किया था, खुद को बना के खुद ही को अर्पित कर लिया। ये है भारत के संविधान की प्रस्तावना में। अब देखिए मुख्य शब्दों पर आते हैं। आपने शब्द सुने होंगे, संप्रभुता, धर्मनिरपेक्ष, समता, बंधुत्व, समाजवाद, ये क्या होते हैं, इनको समझना जरूरी है। पहला है संप्रभुता। संप्रभुता मतलब सॉवरेन, यानी कि हम किसी का डोमिनियन नहीं है। भारत अंग्रेजों का गुलाम था, हम अंग्रेजों के अधीन रह रहे थे, तो हम पर उनका राज था, वो हम पर शासन करते थे, वो जो आदेश देते थे हमें मानना पड़ता था। लेकिन आजादी के बाद हमने कहा कि हम संप्रभु हैं। प्रस्तावना में लिख दिया we are not a dominion of any state, ना किसी देश का हम पर शासन है, ना हम किसी के अधीन हैं, और हम किसी आंतरिक या बाहरी दबाव के बिना कार्य करने के लिए आजाद हैं। ये होता है संप्रभुता। और भारत ने संप्रभु खुद को घोषित किया। उन्नीस सौ उनचास में हमने राष्ट्रमंडल की सदस्यता जरूर ली। राष्ट्रमंडल ब्रिटेन की महारानी के अंतर्गत एक समूह था, उन देशों का, उन राष्ट्रों का समूह था जो बेसिकली अंग्रेजों के अधीन कभी न कभी रहे हैं। भारत भी उसका पार्ट था। भारत ने इसमें शामिल होना स्वीकार कर लिया, लेकिन भारतीय संप्रभुता को ताक पर नहीं रखा। इससे भारत की संप्रभुता तनिक भी कॉम्प्रोमाइज नहीं हो रही है। तो कोई कहे कि भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य है, संप्रभु नहीं रहा, गलत बात है। किसी विदेशी का दबाव नहीं लेगा, किसी से ऑर्डर नहीं लेगा, किसी की बात नहीं मानेगा, जो हमें अच्छा लगता है वो हम करेंगे। This is what sovereignty means. हमारे लोगों के लिए जो अच्छा लगेगा। बाय the way, समाजवादी, समाजवाद क्या होता है? देखिए दो तरीके का समाजवाद राजनीति में अक्सर प्रयोग किया जाता है। तो 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के जरिए हमने समाजवाद डाल दिया, लेकिन 1955 में अवाड़ी सत्र हुआ था कांग्रेस का, वहां पर हमने समाजवादी स्वरूप को स्थापित करने की प्लेज ली थी, एक प्रस्ताव पारित किया था कि भारत में समाजवाद लागू होगा। समाजवाद किस प्रकार का? दो तरीके का है। भारतीय समाजवाद जो है वो लोकतांत्रिक समाजवाद है, ना कि साम्यवादी समाजवाद। आपने ये विचारधारा शायद पढ़ी हो, शायद ना पढ़ी हो, कम्युनिज्म की विचारधारा के हिंसक क्रांति के जरिए लोगों में समता आएगी, स्टेटलेस सोसाइटी बनेगी, सब लोगों पर बराबरी होगी, कि जो सार्वजनिक संपत्ति है उसका वितरण किया जाएगा, व्यक्तिगत पूंजी का, का निषेध किया जाएगा। ये जो प्रक्रियाएं हैं ये समाजवाद के अंतर्गत आती हैं। तो भारत ने समाजवाद को अपनाया।
सामाजिक पूंजी को बढ़ावा दिया, व्यक्तिगत पूंजी का निषेध किया, जो जितने भी उद्यम हैं उनका सरकारीकरण करना, उनका राज्यकरण करना, यह सरकार का उद्देश्य बना, हमने किया। यानी कि हम लोकतांत्रिक समाजवाद की तरफ बढ़े, ना कि साम्यवादी समाज की तरफ। उन प्रक्रियाओं से जो समाजवाद आने वाला है और लोकतंत्र के माध्यम से जो समाजवाद आने वाला है उसमें बहुत भिन्नता है। हमने मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया तो लोकतांत्रिक समाजवाद मिश्रित अर्थव्यवस्था में ही विश्वास रख सकता है। हमने कभी ये नहीं कहा कि व्यक्तिगत पूंजी मत बनाइए, बनाइए, लेकिन उस व्यक्तिगत पूंजी का प्रयोग लोगों की भलाई के लिए करिए, गरीबी उन्मूलन के लिए करिए, शिक्षा के लिए करिए, पेयजल के लिए करिए, भारत की लोगों को सुविधाएं देने के लिए करिए, उनकी वेतन भत्ते बढ़ा करके करिए। ये हमारा समाजवाद था। और सर्वोच्च न्यायालय ने भी कहा था कि लोकतांत्रिक समाजवाद का उद्देश्य गरीबी, उपेक्षा, बीमारी और अवसर की असमानता को समाप्त करना है, ना कि स्टेट के हाथ में पूरी ताकत देके लोगों का दम घोटना। हमने उन प्रक्रियाओं को अपनाया जो कि किसी विशेष व्यक्ति को विशेषाधिकार देने की वकालत करते हैं, और हमने वकालत की लोगों की कि लोगों के हित में सारे फैसले होने चाहिए। बेसिकली हमारा समाजवाद लोकतांत्रिक समाजवाद और गांधीवादी समाजवाद में विश्वास रखता है। उसके बाद है उदारीकरण की नीति आई, निजीकरण को हमने बढ़ावा दिया, वैश्वीकरण को बढ़ावा दिया उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो ये दरअसल हमारे समाजवाद के लचीलेपन को दिखाता है कि हम किसी विचारधारा में पढ़ करके किसी एक प्रकार के समाजवाद को नहीं मानते हैं, हम दरअसल एक लोकतांत्रिक समाजवाद में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं या देश हैं। फिर है धर्मनिरपेक्ष। धर्मनिरपेक्ष को अभी हमने थोड़ी देर पहले समझा था कि भारत के धर्मनिरपेक्ष में और विदेशियों या वेस्टर्न के धर्मनिरपेक्ष में क्या अंतर है। तो इसे हमने बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जोड़ा था और अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि भारत के संविधान में कौन-कौन से अनुच्छेद हैं जो भारत में धर्म की आजादी और धर्म से जुड़ी प्रथाओं पर भारतीय नागरिकों को और ज्यादा स्वतंत्रता देते हैं। पढ़ा था। क्या करना है, वो सारी अनुच्छेद याद करने हैं, उनको ध्यान रखना है। उसके अलावा वेस्टर्न और इंडियन सेक्युलरिज्म में क्या अंतर है। वेस्ट में तो चर्च बहुत डोमिनेट था, स्टेट के आड़े आता था बार बार। भारत में तो ऐसा कोई धर्म है ही नहीं जो एक तरफ खड़ा होकर के स्टेट की मुखालफत करे या उसके कार्यों में बाधा पहुंचाए। भारत में तो बहुत सारे पंथ हैं। तो हमने कहा कि भारत का जो स्टेट है, भारत राज्य जो है, भारत देश जो है, उसकी सरकार जो है, उसके अंग जो है, वो किसी व्यक्ति के धार्मिक मामलों में दखल नहीं देंगे। जबकि वेस्ट क्या कहता है? वेस्ट कहता है कि धर्म हमारे राज्य के मामलों में दखल नहीं देगा।
तो यह अंतर हुआ हम में और वेस्ट के सेक्युलरिज्म में। भारत लोगों को आजादी दे रहा है और वेस्ट धर्म से आजादी मांग रहा है। There is a difference. तो हमारा पंथ निरपेक्षता उनसे थोड़ा सा अलग था। उसके अलावा एक शब्द आता है लोकतांत्रिक। लोकतंत्र क्या होता है? अभी मैंने आपसे कहा बहुत सारी प्रक्रियाएं होती है शासन चलाने की। राष्ट्रपति शासन में जैसे सरकार का एक तंत्र होता है, या राजतंत्र में एक तंत्र होता है, राजा का बेटा राजा, वृद्ध तंत्र, औसत तंत्र, धन तंत्र, तानाशाही, ये सरकार के अंग हैं। किस प्रकार से सरकार चल सकती है उसके प्रारूप हैं, उसके स्वरूप हैं। तो भारत ने लोकतंत्र को अपनाया। लोकतंत्र के कुछ विशेष स्तंभ होते हैं, जैसे रेफरेंडम होता है, परिपृच्छा होता है, रिकॉल होता है, इनिशिएशन होता है, या जनमत संग्रह होता है, प्लेबिसाइट जिसको कहा जाता है। तो इन प्रक्रियाओं को हमने अपनाया, डायरेक्टली नहीं अपनाया, जैसे हमारे यहाँ रिकॉल का ऑप्शन नहीं है, लेकिन फिर भी लोगों के जरिए शासन करने की व्यवस्था, लोकतंत्र, democracy is for the people by the people. तो ये हमें समझना है कि लोकतांत्रिक व्यवस्था को क्यों अपनाया। उसके अंतर्गत भी दो तरीके की व्यवस्थाएं हैं, एक तो संसदीय शासन है और दूसरा राष्ट्रपति के अधीन शासन है। अमेरिका ने राष्ट्रपति पद्धति को अपनाया, हमने संसदीय पद्धति को अपना लिया कि हर जगह से एक विशेष, आ, उसको कहें कि एक विशेष समूह से, एक विशेष इलाके से, सेट ऑफ पीपल से एक रिप्रेजेंटेटिव आएगा, सारे देश से रिप्रेजेंटेटिव्स आएंगे, वो एक जगह बैठेंगे, उसको संसद कहेंगे। वो लोगों के प्रति जिम्मेदार होंगे और कोई भी व्यक्ति जो शासन कर रहा है वो संसद के प्रति जिम्मेदार होगा, जो अल्टीमेटली लोगों के प्रति जिम्मेदार है, क्योंकि आप भारत के संविधान के तहत शासन कर रहे हैं, जिसकी अल्टीमेट पावर आती है लोगों से। ये हो गया लोकतंत्र। उसके बाद है ये फिर कुछ उदाहरण है जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने लोकतंत्र के संदर्भ में दिए थे, अलग-अलग महानुभावों ने दिए थे, ठीक है। तो उनका कहना है कि हमारी आजादी का, हमारे लोकतंत्र का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा अगर हम, हमारा जो लोकतंत्र है वो विकसित न हुआ या उसमें आजादी न हुई। किस प्रकार की आजादी? सामाजिक आजादी, राजनीतिक आजादी और आर्थिक आजादी। सामाजिक आजादी मतलब भारत के जो पिछड़े हैं, गरीब हैं, वर्ग के आधार पर जो लोग बटे हुए हैं, उनको आजादी मिले। जो गरीब है उसको कमाने का अवसर मिले, जो पिछड़ा है उसको समता का अवसर मिले, अस्पृश्यता से मुक्ति मिले। दूसरा राजनीतिक आजादी है, कोई किसी वर्ग से आता उसको चुनाव लड़ने की आजादी हो, खुद को रिप्रेजेंट करने की आजादी हो, वोट डालने की आजादी हो। और आर्थिक आजादी, धन अर्जित करने की आजादी, कोई भी बिजनेस करने की आजादी। तो लोकतंत्र की नींव मजबूत होती है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आजादी से। यही डॉक्टर अंबेडकर का कहना था। स्वाधीनता के संग्राम में हम जो जो मूल्य लेकर चले थे उनको हमने समाहित करने का प्रयास किया है और सभी वर्गों के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय भी बहुत आवश्यक है। आजादी के साथ साथ न्याय भी बहुत आवश्यक है, इसलिए न्यायिक समीक्षा को रखा गया। फिर है गणतंत्र।
लोगों के द्वारा चुना हुआ शासन, लोगों के प्रतिनिधियों द्वारा चलाया जाने वाला शासन, राजशाही व्यवस्था का राज्य प्रमुख जो राजा आमतौर पर होता है, उस प्रकार की व्यवस्था ब्रिटेन में थी, लेकिन भारत ने उसको नहीं अपनाया। हम कह रहे हैं ना अभी कि आप कह रहे हैं कि उधार ले लिया संविधान, ठीक है ले लिया, लेकिन उनकी बुराई को तो छोड़ दिया ना हमने। राष्ट्रपति के रूप में हमने राजा स्वरूप एक व्यक्ति को रखा, लेकिन वो भी अल्टीमेटली अप्रत्यक्ष तौर पर लोगों से ही चुन करके आ रहा है, क्योंकि राष्ट्रपति के चुनाव में जो व्यक्ति शामिल होते हैं वो अल्टीमेटली तो लोगों के ही प्रतिनिधि होते हैं ना। तो आप इसको ऐसे समझिए। और हमने उनकी बुराइयों को छोड़ा। गणतंत्र की दो बातें और शामिल हैं। पहली तो राजनीतिक संप्रभुता, जैसे राजा के हाथ में संप्रभुता होती है लेकिन वो जिम्मेदार नहीं होता ना, तो एक तो संप्रभुता होगी जो लोगों के प्रति जिम्मेदारी होगी, और दूसरा किसी भी व्यक्ति को कोई विशेषाधिकार नहीं, विशेषाधिकार की अनुपस्थिति, ये एक और गुण है लोकतंत्र का, गणतंत्र का। फिर न्याय, अभी बात की सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, तीनों प्रकार का न्याय भारत ने सुनिश्चित किया। महिलाओं को आजादी सुनिश्चित की, वृद्धों को सुनिश्चित की, आर्थिक न्याय दिया, राजनीतिक न्याय दिया, सामाजिक न्याय दिया, भेदभाव नहीं होगा अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्गों से। आर्थिक न्याय दिया, संपदा आय अर्जित करने का, संपत्ति रखने का, और राजनीतिक न्याय दिया कि कोई व्यक्ति अपनी प्रतिभा के आधार पर जहां पहुंचना चाहे पहुंच सकता है। यह भारत की प्रस्तावना में हमने सिंपल और साफ शब्दों में लिख दिया। उसके बाद स्वतंत्रता है, कितने प्रकार की है ये देखिए क्या लिखा है पीछे। हमने अभी अपनी प्रियम्बल पढ़ी थी ना, उसमें हमने स्वतंत्रता को पढ़ा कि कितने प्रकार की स्वतंत्रता मिलेगी। तो आजादी कौन सी है? विचार की, जो आपका विचार है वो आप दे सकते हैं बिना किसी के दबाव में आए। दूसरा अभिव्यक्ति की, आपका जो मन हो रहा है अभिव्यक्त करने का, आपके जो विचार हैं उनको आप बिना किसी के डर के, बिना किसी के दबाव के अपने देश में रख सकते हैं। धर्म की, धर्म के तो बहुत अनुच्छेद हैं, अभी हमने पीछे पढ़े। कोई धर्म मानिए, शैक्षणिक संस्था खोलिए, अपने धर्म से उसका प्रचार कीजिए, जो करना है आपको करिए, लेकिन उस पर लिमिटेशंस हैं, याद रखिएगा। विश्वास की, उपासना की पद्धति, इस उपासना पद्धति में अभी जैसे पीछे केस हो गया था जब सड़कों पर उपासना की जा रही थी, तो भी कोर्ट ने कहा कि आजादी है, लेकिन उतनी ही आजादी है जब तक आप दूसरे की आजादी में इंटरफेरेंस नहीं कर रहे हैं। मान लीजिए आपको बहुत जोर से गाने गाने का शौक है, लेकिन आप तब गाने नहीं गा सकते जब बाकी लोग सो रहे हैं। तो लिमिटेशंस हैं आपकी आजादी पर कि उतना ही कर सकते हैं जब तक आप दूसरे की आजादी में दखलंदाजी पैदा नहीं कर रहे हैं। तो इतने प्रकार की स्वतंत्रता हमने अपने नागरिकों को दी है प्रस्तावना के जरिए। फिर समता है। समता क्या? समता, समता मतलब समानता, बराबरी। किसकी बराबरी? पहली तो कानून के समक्ष बराबरी, कि हर व्यक्ति कानून के समक्ष बराबर है, अनुच्छेद चौदह। फिर धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर मूलवंश निषेध।
इनके आधार पर भेदभाव नहीं होगा। भेदभाव नहीं होगा मतलब बराबरी है, किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा तो सब बराबर है। फिर अस्पृश्यता का अंत है अनुच्छेद सत्रह में कि कोई व्यक्ति जन्म के आधार पर न छोटा है न बड़ा है, किसी व्यक्ति को आप किसी भी प्रकार से नीचा नहीं दिखा सकते, वो आपके बराबर है। लोक नियोजन में समानता, उपाधियों का अंत हो गया अनुच्छेद अट्ठारह में। पहले बोलते थे ना सर फला, सर ढिमका, लॉर्ड, वॉइसरॉय, दिस दैट, वो कोई उपाधि नहीं है आपको। हालांकि इतना भी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप जो पद्मश्री देते हैं, पद्म भूषण देते हैं, पद्म विभूषण देते हैं, वो सरकार की तरफ से आपको एक इनाम है आपकी सेवाओं के लिए, आपकी उपलब्धियों के लिए, आपके योगदान के लिए, वो कोई टाइटल नहीं है। तो टाइटल्स को एंड कर दिया गया। जब टाइटल एंड हो गए तो आप सब बराबर हो गए। कोई व्यक्ति कितना भी योगदान देके बैठा हो लेकिन उसको आप किसी विशेष नाम से नहीं बुला रहे हैं, उसको सर नहीं कह रहे हैं, उसको लॉर्ड वाइसराय कुछ नहीं कह रहे हैं, that means they are equal to you. तो ये हुई समता देश के सभी नागरिकों के बराबर। उसके अलावा वयस्क मताधिकार का प्रावधान और वगैरह जो सारी चीजें हैं, नीति निर्देशक तत्वों में महिलाओं जीवन यापन के लिए पर्याप्त साधन, और यानी कि महिलाओं को भी समता, वृद्धों को भी समता, सब नागरिकों को बराबरी। फिर है बंधुत्व भाईचारा, ये मौलिक कर्तव्यों में हमने जोड़ा गया था कि बंधुत्व की भावना को हमने बढ़ाना है, फिर प्रस्तावना में इसको डाल दिया गया था। तो इक्यावन क में लिखा मौलिक कर्तव्य में कि हमें अखंडता को सुनिश्चित करना है, जो कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया कि देश को अखंड रखना है। आप जो अलग-अलग आंदोलन चलते हैं भारत को तोड़ने के लिए, उनसे आपको बचना है, वो नहीं करना आपका मूल कर्तव्य है। व्यक्ति के गौरव को बनाए रखना है, साथ ही आपका कर्तव्य है कि आप बंधुत्व को बढ़ाएंगे। कोई ऐसी बात नहीं कहेंगे जिससे देश में भाईचारे को नुकसान हो, देश का भाईचारा खत्म हो, या किसी व्यक्ति के मन में देश की एकता और अखंडता को लेकर के किसी प्रकार की शंका पैदा हो। यह आपकी जिम्मेदारी है, आपका मौलिक कर्तव्य है। अब क्या महत्व है प्रस्तावना का? प्रस्तावना जो है एक मिरर के तरीके से है कि आपको संविधान पढ़ने से पहले समझ में आ जाता है कि हम संविधान में क्या लिखने वाले हैं। कृष्ण स्वामी, अल्लाड़ी कृष्ण स्वामी अय्यर ने लिखा, संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है कि हम कैसा देश बनाना चाहते हैं, कि किस तरीके से इस देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं, क्या हमारे सपने हैं इस देश को लेकर के। वो जो विजन था, उस विजन का एक डॉक्यूमेंट है हमारे पास, हमारी प्रस्तावना। उसके अलावा संविधान का आभूषण भी इसको कहा जाता है। कहा जाता है पंडित ठाकुरदास भार्गव की ये कोट कर सकते हैं आपकी प्रस्तावना संविधान का सबसे सम्मानित भाग है, संविधान की आत्मा उन्होंने इसे कहा, और संविधान की कुंजी है। तो देखिए कितने बड़े-बड़े टर्म्स का यूज किया गया है संविधान की प्रस्तावना के लिए, और बुद्धिजीवी जो राजनीतिक वर्ग था संविधान का पाठ करने के लिए, जैसे <clears throat> कुंजी नोट्स कहते हैं, जैसे पाठ है तो एक बुक पुस्तक है principles of social and political theory, उसमें कहा गया कि राजनीतिक बुद्धिमत्ता का एक डॉक्यूमेंट है, कितने सलीके से, कितने अच्छी लैंग्वेज में आपने इसको ड्राफ्ट किया है और बनाया है देशवासियों के लिए।
तो क्या ये एक भाग है? ये एक बड़ा प्रश्न उठता है कि क्या प्रस्तावना संविधान का एक भाग है या उससे अलग है। ठीक है, तो बेरूबाड़ी संघ मामला 1960 में हुआ था। मैंने आपसे पहले कहा जितने भी बड़े-बड़े केसेस हुए हैं भारत के कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट की यात्रा में, उनको एक बार पूरा समझ लेंगे ताकि बार-बार आपको अलग-अलग उन केसेस पर नजर न डालनी पड़े। अब इतना ही समझिए कि बेरूबाड़ी मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान में निहित सामान्य प्रयोजनों को दर्शाता है और मस्तिष्क की एक कुंजी है। हम अलग-अलग जो संविधान के भाग हैं उनका इंटरप्रिटेशन करने में इसका प्रयोग करते हैं और इसकी विशेषता स्वीकारने और इसके उद्देश्यों के बारे में व्याख्या करने के लिए प्रस्तावना का भाग इसे उच्चतम न्यायालय ने नहीं माना इस भाग में। ठीक है, उच्चतम न्यायालय ने प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है बेरूबाड़ी मामले में कहा। लेकिन फिर केशवानंद भारती मामला हो गया कुछ सालों बाद ही 1973 में, तो उच्चतम न्यायालय ने इसकी पूर्व वाली व्याख्या को स्वीकार कर दिया और व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है। पुराने वाली व्यवस्था को अस्वीकार कर दिया बेरूबाड़ी मामले वाले को। केशवानंद भारती केस में उन्होंने कहा, केशवानंद भारती मामले में, कि संविधान का भाग है प्रस्तावना और आप उसको अलग से नहीं देख सकते, क्योंकि जब भी आपको इंटरप्रिटेशन की आवश्यकता पड़ती है या जब आप देखना चाहते हैं कि संविधान इस धारा में क्या कहना चाहता होगा, तो जो विजन डॉक्यूमेंट है वो प्रस्तावना है। इसलिए प्रस्तावना जरूरी है और उसे सुप्रीम कोर्ट ने भी स्वीकार किया। एलआईसी ऑफ इंडिया मामले में उन्नीस सौ पचानवे में एक बार फिर से उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना जो है वो आंतरिक हिस्सा है और उसके बाद से प्रक्रिया लगातार जारी रही, प्रस्तावना को संविधान का हिस्सा माने, माना जाने लगा। तो बेरूबाड़ी मामले में अस्वीकार किया, उसके बाद लगातार स्वीकार किया और ये व्यवस्था बनी रही। लेकिन दो चीजें और हैं, प्रस्तावना ना तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है और ना ही उनकी शक्तियों पर कोई प्रतिबंध लगाता है, वो सारे संविधान का हिस्सा है। इसके अलावा ये गैर न्यायिक है और इसकी व्यवस्थाओं को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती कि प्रस्तावना में कुछ लिखा है इसलिए आप हमारे साथ न्याय करिए, नहीं, प्रस्तावना को आप कोर्ट लेकर के नहीं जा सकते, संविधान को लेकर के जा सकते हैं। यह मामला है। संशोधन की संभावना पर क्या प्रश्न बनता है, क्या इसे संशोधित किया जा सकता है आर्टिकल 368 के तहत? तो केशवानंद भारती मामले में यह विवाद उठा था। फिर इसमें एक बात सामने आई कि संविधान की प्रस्तावना में संशोधन नहीं किया जा सकता क्योंकि ये इसका भाग है ही नहीं, ऐसा कहा गया। लेकिन फिर कोर्ट ने कहा था कि यह भाग है। याचिकाकर्ता कहना था कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के जरिए संविधान के मूल तत्व और मूल विशेषताओं को, जो कि प्रस्तावना में उल्लिखित है, ध्वस्त करने वाला संशोधन नहीं किया जा सकता, ये याचिकाकर्ता ने कहा। इस पर उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था क्या दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है, तो वो जो याचिकाकर्ता वाली बात थी उसको तो खारिज कर दिया केशवानंद भारती मामले में कि भाई आप जो कह रहे हैं कि इसमें परिवर्तन करें, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान एक भाग, संविधान का भाग है प्रस्तावना। उसके बाद ये मत जो बेरूबाड़ी मामले में दिया था उसमें कहा गया था कि प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है बशर्ते उसकी मूल व्यवस्थाओं में संशोधन न किया जाए।
आप समझ रहे हैं क्या व्यवस्था आई? ये वही व्यवस्था आई जो केशवानंद भारती मामले में आई थी, यानी कि संविधान में संशोधन करें लेकिन मूल ढांचे में परिवर्तन ना करें। अभी जब आगे पढ़ेंगे तो बताएंगे कि मूल ढांचा क्या होता है, क्या क्या उसमें तत्व आते हैं, उन सारी बातों को भी देखेंगे। तो न्यायालय ने व्यवस्था दी कि प्रस्तावना में निहित मूल विशेषताओं को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधित नहीं किया जा सकता, और same applies with constitutional preamble. बयालीसवें संविधान संशोधन में परिवर्तन किया, छिहत्तर में संशोधित किया गया, तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। इस संशोधन को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये वैध है क्योंकि आप नया जोड़ रहे हैं, आप घटा नहीं रहे हैं, जो है वो ऑलरेडी है, उसके अलावा आप कुछ नया जोड़ रहे हैं। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हमने देखा कि संविधान की आलोचना क्या है, प्रस्तावना के को के मूल शब्दों को समझा कि क्या-क्या मूल मूल शब्द हैं, उनकी व्यवस्था समझी, प्रस्तावना को समझा, प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है नहीं है, संशोधन हो सकता है नहीं हो सकता है, इन सारे प्रश्नों को टैकल किया। आज के इस लेक्चर में इतना ही, आपसे दोबारा फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में। बहुत बहुत धन्यवाद देखने सुनने के लिए। Thank you so much.